हलो मेरा नाम होजज और अब हम पार्ट वन का जो GLB और LBU का स्वरी LUB और GLB का जो पार्ट वन था यह उसका continuation है पार्ट टू ओके तो अब यह वह सम हम continue कर रहे हैं ठीक है तो अब हमें कौनसे भी दो नमबर लेने हैं जिसका जिसका LUB 6 आता है और जिसका GLB 1 आता है तो टू और 3 इसका LUB 6 आता है टू और 3 और ट्राइ करना कि जो हम elements धून रहे हैं 2 और 3 उसका उल्टा किया मतलब 3 और 2 तो वह यह नमबर आना चाहिए जो टू और थी का आयह था तो टू और थी का 6 साता है और 3 खुशा साता आ अब आगे और 2 और 3 करना आता है यह वह वह तुहमें लिखना नहीं है बस तुम्हें इतने लिखना है ओके अब आगे अब लिखना है complement of 2 is 3 और complement of 3 is 2 और vice versa लिख देता है या उसका उल्टा बेटी का है vice versa मतलब complement of 3 is 2 complement of 2 is 3 और complement of 3 is 2 अब हम आगे बढ़ते हैं तो therefore a is a complemented lattice ठीक है अब उसके आगे बढ़ते हैं हम लो अब complemented lattice है अब इसको हमें distributive law proof करना है तो यही दो नंबर के मदद से तो अब अब distributive law क्या कहता है कि हम distributive law कहता है कि a मतलब यह वो law है ठीक है अब इसे हमें इन दो नंबर से proof करना है तो हम a equals to 2 लेते हैं और b equals to 3 लेते हैं तो अब a के जगे पर हम 2 लेते हैं और b के जगे पर 3 लेते हैं तो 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 और 3 equals to 2 अब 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 हमारे टेबल के मादद से हम इसे solve का देंगे तो 2 2glb3 क्या होगा 2glb3 1 होगा और 2 lub2 2 lub2 2 होता है और 2glb2 sorry 2 lub2 lub3 2 lub3 6 होता है ठीक है अब 2 lub1 2 lub1 2 equals to 2glb6 2glb6 2 ओके तो यह प्रूव हो चुका है sorry मैं एक फिर से बताता हूं यह हां तो यह distributive formula यह distributive formula है हमने assume कि a equals to 2 है b equals to 3 है ठीक है और फिर उसके बाद हमने values डाल दिये ओके फिर यह हमने यह हम ही पता है कि यह हमारा glb का sign है और यह lub का sign है तो हम bracket में का सबसे पहले solve करते है table की मेल से तो 2 glb 3 मतलब 2 glb 3 1 आता है ओके और बागी वैसे को ऐसा इक्वल्स टू 2 lub 2 2 lub 2 आता है और फिर 2 lub 3 2 lub 3 6 आता है ओके फिर 2 lub 1 2 lub 1 2 आया और 2 glb 6 2 2 jlb 6 2 आया तो 2 equal to 2 ओके यह यह प्रूव हो चुका है ओके तो अब हम answer लिख सकते है कि क्योंकि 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 सारे सारे जो चीजे थे इने साटिस्फाय कर दिया है और हम answer जो question था वो लिख सकते है अब बुलियन अलजेब्रा ओके तो आहो आपको लेक्चर अच्छा लगा अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करो शेर करो और प्लीज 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 सब्सक्राइब करो ठीक है थैंक यू